Ajay Gulia साहब, अब आप किस किस राह में आप बैठे हुए हैं, क्योंकि उम्मीदवारों की घोषणा तो आपके यहाँ भी कुछ खास हुई नहीं है, अभी भी उनसठ नाम बाकी हैं आपके गठबंधन के भी।
नहीं देखिए पूजा जी, इसमें एक बात समझने की है कि हमारा भी जिस प्रकार से मेरे कांग्रेस के साथी ने बताया, हमारा भी गठबंधन आजाद समाज पार्टी के साथ हुआ और वो बीस शुरू में सत्तर बीस पर बात बनी। अब जिस प्रकार से नई बातें निकल करके सामने आ रही हैं, हो सकता है एक दो ज्यादा सीटों पर ज्यादा सीटों पर वो चुनाव लड़े, तो इसी को लेकर के लिस्टें हमारी तैयार है, लिस्ट हमारी तैयार है, लेकिन वो गठबंधन के भी कुछ धर्म होते हैं, वो गठबंधन धर्म भी निभाना पड़ता है। तो उनकी तरफ से भी कुछ प्रत्याशियों के नाम आए हैं, जहां पर जो सीटें हमारे हिस्से में आ रही थी वहां पर आजाद समाज पार्टी के कुछ लोग हैं जो वो चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। तो दोनों दलों के बैठ करके लिस्ट फाइनल करने का काम हो रहा है। लिस्ट तैयार है, हमारी तरफ से लिस्ट बन करके तैयार है, पर परंतु ये गठबंधन जिस प्रकार से अंतिम समय में ये गठबंधन आजाद समाज पार्टी के साथ हमारा हुआ, तो उसको लेकर के कुछ सीटों पर अभी बात सहमति
नहीं, सत्तर बीस का फॉर्मूला तो क्लियर था ना, तो इसमें अब अब कहां से दिक्कत आ गई?
नहीं। देखिए सत्तर बीस का बिल्कुल तय था पूजा जी, लेकिन उन्होंने कुछ मांग की है कि कुछ सीटों पर और उनका प्रभाव है, वहां एक दो सीटों पर वो चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो उसको लेकर के मंत्रणा चल रही है और डिसीजन फाइनल होना है। किसी भी क्षण आपके बीच में, किसी भी क्षण आपके बीच में सीटों को लेकर के जो लिस्ट जारी होनी है वो किसी भी क्षण हो सकती है और अंतिम निर्णय, अंतिम रूप उस लिस्ट को भी दे दिया गया है।
और आपके आपके यहाँ तो सीटें ऐसी होती जा रही कि चाचा भतीजे आपस में लड़ रहे हैं।
आपके बीच
और इंटरेस्टिंग फाइट डबवाली एक उदाहरण के तौर पर है, दिग्विजय चौटाला, अर्जुन चौटाला दोनों आमने सामने।
नहीं देखिए, मैं एक चीज और स्पष्ट कर दूंगा, और आप दिग्विजय चौटाला और अर्जुन चौटाला की बात कर रहे हैं तो वो चाचा भतीजे नहीं है, वो चाचा भतीजे नहीं है डबवाली में, तो वो दोनों तो रिश्ते में भाई लगते हैं, वो चाचा भतीजे नहीं।
हम्म हाँ, तो चलिए पारिवारिक परिवार, परि, एक ही परिवार के दो शख्स आ गए ना आमने सामने।
पूजा, ये लोकतंत्र की खूबसूरती है कि अगर कोई मेरे खिलाफ खड़ा है तो भी मैं उसके साथ खड़ा हूं, क्योंकि लोकतंत्र उसको मेरी खिलाफत, मेरी मुखालफत करने की इजाजत देता है।
हम्म
ये लोकतंत्र की खूबसूरती है। यहाँ तो पिता पुत्रों ने चुनाव लड़ा है, पति पत्नी ने एक दूसरे के विरुद्ध चुनाव लड़ा है। देखिए, ये विचारधारा की बात है, विचारधारा की बात है कि वो किस विचारधारा में विश्वास रखते हैं और हम किस विचारधारा में विश्वास रखते हैं। अन्यथा देखिए, सबको लोकतंत्र में, अब कांग्रेस हमारी वैचारिक रूप से हमारे विरोधी है, लेकिन वेद प्रकाश विद्रोही जी का मैं, मैं व्यक्तिगत रूप से सम्मान करता हूं और जितने भी साथी प्रवक्ता यहाँ बैठे हैं, बिल्कुल चाहे हम वैचारिक रूप से एक दूसरे के विरोधी हों, लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं सबका सम्मान करता हूं। और मैं एक चीज और मानता हूँ, हो सकता है व्यक्तिगत जीवन में बहुत अच्छे व्यक्ति भी हों, लेकिन किसी राजनीतिक दल से जब जुड़े हैं तो हम किसी विचारधारा से जुड़े हैं, तो हमारे जो वैचारिक मतभेद हैं, कोई हमारे मनभेद थोड़ी है आपस में, और वो चुनाव लड़ रहे हैं, वो उनका लोकतांत्रिक, क्या कोई भी चुनाव लड़ेगा तो उन्होंने अपना डेमोक्रेटिक राइट अवेल किया है।
हम्म
लोकतंत्र जिसको हम सब जिसकी पूजा करते हैं, जिसको जो संविधान है जिसकी हम पूजा करते हैं, जिसको हम सबसे अपना पवित्र ग्रंथ मानते हैं, वो वो लोकतंत्र, वो संविधान उन सबको इजाजत देता है कि आप अपना चुनाव कोई लड़ सकता है, कहीं से भी चुनाव लड़ सकता है। इस प्रकार की।
ठीक है।